तो किसान भाइयों, चाहे बारिश का दिन हो या फिर ठंड के दिन हो, इन दोनों मौसम के अंदर आपके फसल के अंदर कुछ कम कालावधि के अंदर सबसे ज्यादा नुकसान होता है, वो होता है सड़न के कारण। चाहे वो सड़न आपके जड़ों में आए, आपके फसल में आए, आपके फूलों के अंदर आए या फिर फलों के अंदर आए या फिर डंठल के ऊपर आए, तो ये सभी प्रकार की जो सड़न होती है ये एक प्रकार के फंगस के कारण होती है और इसी फंगस को कंट्रोल कर पाना कई बार बहुत सर दर्द वाला काम हो जाता है। तो इसी सर दर्द वाले काम को हम बहुत ही आसान बनाएंगे। इसके लिए आपको पहले ये बातें समझनी होती है कि भाई असल में समस्या क्या है। सिर्फ एक के बाद एक दवाइयों का छिड़काव करने से या फिर दवाइयों का नाम पता होने से बात नहीं पता चलेगी, क्योंकि अगर इस समस्या की जड़ को अगर आप समझ गए तो आप इस समस्या को बहुत ही चुटकियों में भी आप इसको बहुत ही आसान तरीके से सॉल्व कर सकते हैं। तो आज का यह वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि सडन आपको पता है कितना नुकसान करती है, तो इस बात के लिए एक लाइक भी बनता है। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस वीडियो को कि सड़न को रोकने का रामबाण इलाज क्या हो सकता है। तो सबसे पहले मेरा सवाल बनता है कि जो सड़न होती है वो सड़न सिर्फ बारिश के मौसम में या फिर ठंड के मौसम में होती है। गर्मी के मौसम में जो सड़न होती है वो कभी होती है क्या? गर्मी के मौसम में कभी भी सड़न नहीं होती है। तो यहाँ पे आप कंफर्म हो। तो ऐसा कौन सा वाला चीज है कि जो गर्मी के मौसम में नहीं है और ठंड और आपके बारिश के मौसम में होता है? तो यहाँ पे आपको सिर्फ एक बात देखना है कि गर्मी के मौसम में पानी की कमी होती है, नाइट्रोजन की कमी होती है। तो फसल में अगर नाइट्रोजन की कमी हो तो सड़न हो नहीं सकती, ये हमारा पहला पॉइंट बन जाता है, ठीक है। और इसके विपरीत अगर नाइट्रोजन आपके फसल में ज्यादा हो तो आपके फसल के अंदर सड़न आ सकती है। ये पॉइंट अगर आप समझ गए तो आप पहला स्टेप अच्छी तरीके से समझ गए होंगे। तो ये भी बात बनती है ना, गर्मी में कभी आपने सड़न देखी है? किसी ने नहीं देखा, सिर्फ बारिश में और ठंड के दिनों में देखा है। तो अभी दूसरी बात ये जानेंगे, ये देखो दवाई भी बता दूंगा। अगर आपको सिर्फ दवाई का नाम जानना है तो भाई वीडियो के एंड में जाओ, दवाई का नाम देखो और भाग जाओ, कोई टेंशन नहीं। लेकिन जब तक आप इन चीजों को नहीं समझेंगे आपको कुछ भी पता नहीं चलेगा कि ये सड़न आई कैसे और गई कैसे। और हाँ, सिर्फ दवाई का नाम पता हो कि भी वो कंट्रोल नहीं होने वाला है, ये भी एंड में बता देता हूँ। इसके लिए आपको पूरा वीडियो अच्छे से देखना पड़ेगा। तो दूसरी बात क्या है, अभी हमने जान लिया कि नाइट्रोजन एक्सेस हो गया तो आपका सड़न होता है। तो अभी आपका एक स्टेटमेंट बनता होगा, भाई हमें तो प्रूफ के साथ बोला करो, हमें सिर्फ ये मत बोलो कि भाई नाइट्रोजन ज्यादा तो सड़न ज्यादा। तो इस उदाहरण को समझाने के लिए मैं आपको बहुत ही अच्छा उदाहरण देता हूँ, थोड़ा विषयांतर करते हैं। तो विषयांतर ऐसा है कि जैसे आपको डायबिटीज का पेशेंट पता है, डायबिटीज के पेशेंट को कहीं पे भी जख्म हो जाए, जैसे कि उदाहरण के तौर पर मेरे हाथ पे जख्म हो गया और मुझे डायबिटीज है, तो यहाँ से खून आना स्टार्ट हो जाएगा। तो यहाँ से खून आना स्टार्ट हो गया तो मुझे डायबिटीज होने के कारण इससे क्या होगा, खून बाहर आता रहेगा, जिसे ब्लडिंग कहते हैं। तो ये ब्लडिंग अगर नहीं रुक पाया तो यहाँ पे मैंने समय पे अस्पताल में भी नहीं गया, मैंने इग्नोर किया है, चलो यार इतने से जख्म से क्या होता है। तो वहाँ पे उस खून के ऊपर एक फंगस डेवलप हो जाता है जो कि मेरा पूरा हाथ सड़ाने को स्टार्ट कर देता है। और अगर मैंने फिर भी इग्नोर किया तो यह सड़न आगे की तरफ बढ़ती जाती है। और बाद में अगर मैं अस्पताल गया तो डॉक्टर क्या बोलेगा पता है आपको कि भाई आपका ये हाथ काटना पड़ेगा, वरना ये सड़न आपकी जान भी ले सकती है। तो इसी तरीके की सड़न हमारे फसलों के अंदर भी होती है और इसी तरीके का ट्रीटमेंट हमारे फसल के अंदर भी होता है। कैसे होता है, बहुत ही मजेदार विषय भी है और भाई जानकारी भी बहुत अच्छी लगी हो, बीच में कहीं भी अच्छी लगे तो लाइक जरूर कर देना। तो बात को समझो कि जो आपकी फसल है उस फसल के अंदर क्या होता है, एक फूलों के गुच्छे होते हैं, ठीक है, ऐसे समझ लो कि फूलों के गुच्छे यहाँ पे, ठीक है, फूलों के गुच्छे होते हैं या फिर फल होता है, ठीक है ना। तो अभी आप एक तो समझ गए कि बारिश के मौसम में और ठंड के मौसम में आपके फसल के अंदर नाइट्रोजन एक्सेस होता है। ठंड के दिनों में नाइट्रोजन ज़्यादा एक्सेस नहीं होता है, लेकिन बारिश के मौसम में नाइट्रोजन एक्सेस होता है। ठंड के दिनों में क्या होता है, जो भी कोहरा है वो कोहरे के कारण सुबह सुबह यहाँ पे एक ज़्यादा पानी आ जाता है, तो इन डंठल के ऊपर भी पानी वहाँ पे आ जाता है सुबह के वक्त कोहरे के कारण। ये बात आप अच्छे से समझ गए। तो क्या होता है, जब आपके फसल के अंदर नाइट्रोजन ज्यादा होता है तो आपके फसल का सबसे नाजुक हिस्सा कौन सा है, तो फूल है और फल है, ठीक है। तो वो फूल और फल, अभी यहाँ पे गुच्छा है समझ लो, इस गुच्छे के अंदर क्या हो गया, एक फल टूटकर नीचे आ गया है, ठीक है, एक फल टूटकर नीचे आ गया है, तो यहाँ पे उसके डंठल को क्या हो गया, जख्म हो गया। अभी हम यहाँ पे ऐसा बड़ा करके देखेंगे कि समझ लो ये आपका डंठल है, ठीक है, ये डंठल, ये फल था, ये फल टूट गया तो यहाँ पे क्या हो गया, जख्म हो गया। तो इस जख्म के आ, ये जख्म होने के बाद इस जख्म से क्या बाहर निकलेगा, जो भी अन्न रस है वो बाहर निकलेगा। इसको हम सेल सैप कहते हैं हमारी भाषा में। तो ये जो अन्न रस बाहर बाहर निकलेगा, तो इस अन्न रस को अगर समय पर अगर ये जख्म भर न जाए तो इस अन्न रस को रोक पाना बहुत मुश्किल होता है। तो यह यहाँ पे ज्यादा इस जख्म के पास ज्यादा गीला गीला होने के कारण यहाँ पे बोट्राइटिस नामक फंगस होता है, उसका इंफेक्शन हो जाता है। तो ये बोट्राइटिस नामक फंगस इस फसल के अंदर लग गया, इस डंठल के जख्म के ऊपर, या फिर आपके फलों के अंदर जख्म हो गया, कीटकों ने भी जख्म कर दिया और वहां पे नाइट्रोजन एक्सेस है और नाइट्रोजन एक्सेस के कारण वहां पे जख्म भर नहीं पाया, जड़ों के अंदर जख्म हो गया, उस जख्म को भी नाइट्रोजन एक्सेस के कारण पौधा उस जख्म को भर नहीं पाया, तो उस नाइट्रोजन एक्सेस के कारण जो भी पानी बाहर निकलता रहेगा, तो वो पानी बाहर निकलने के बाद उसके ऊपर आपका बोट्राइटिस नामक फंगस बढ़ेगा और वही बोट्राइटिस नामक नामक जो भी फंगस होता है वह आपका सड़न के रूप में आपको दिखता है। तो अभी इस डंठल को इंफेक्शन हो गया है, तो ये डंठल आपके पौधे से जुड़ा है और बाकी डंठलों से भी जुड़ा है, तो ये सभी गुच्छे को खराब कर देता है। तो इस तरीके से चाहे अंगूर हो, अनार हो, कोई भी फसल हो, आपके मिर्च हो, टमाटर हो, सभी फसलों के अंदर थोड़ी बहुत कम ज्यादा मात्रा में आपको सड़न दिखाई देती है। तो ये सड़न क्यों होती है आपको पता तो चल गया होगा कि फसल के अंदर नाइट्रोजन एक्सेस हो गया तो ये जख्म जल्दी भर नहीं जाती और जख्म जल्दी नहीं भरा तो वहां से पानी बाहर निकलता रहता है और ज्यादा देर तक गीला रहने के कारण वहां पे फंगस डेवलप होता है और उसी फंगस के कारण सड़न होता है। तो इस बॉटम को आपने समझ लिया। तो यहाँ पे ट्रीटमेंट के दो तरीके आ जाते हैं। तो पहला तो नाइट्रोजन कंट्रोल करो भाई साहब, नाइट्रोजन कंट्रोल किया तो भाई जख्म होने के बाद तुरंत भर जाएगा और ना रहेगा बास ना बचेगी बांसुरी। और हाँ, ये जख्म भरने के लिए क्या इस्तेमाल किया जाता है वो भी बताता हूँ, और साथ ही साथ आपको फंगस के लिए भी प्रिवेंटिव कुछ काम करना पड़ेगा। तो इन दोनों तरीके का इस्तेमाल करके आप सड़न को बहुत ही अच्छी तरीके से रोक सकते हो। तो सबसे पहला वाला तरीका क्या है समझ लो। तो सबसे पहला वाला तरीका नाइट्रोजन को कंट्रोल करे। नाइट्रोजन को सबसे तेज गति से कंट्रोल कौन करता है? हमारा डिस्क ब्रेक आपको याद होगा, आपने अगर शोनाइट का स्प्रे, शोनाइट का वीडियो अगर नहीं देखा होगा तो देख लेना। हम उसको डिस्क ब्रेक कहते हैं। डिस्क ब्रेक क्यों कहते हैं? जैसे गाड़ी का डिस्क ब्रेक होता है वो दबाने के बाद गाड़ी जगह पे रुक जाती है बाकी ब्रेक की तुलना में, तो बाद में आगे नहीं बढ़ पाती है, तो इतना पावरफुल वो ब्रेक होता है। तो फसल के अंदर जब नाइट्रोजन एक्सेस होता है, फसल बहुत तेजी से बढ़ने लगता है, तो वहां पे डिस्क ब्रेक के तौर पर आपका पोटेशियम शोनाइट काम करता है। तो पोटेशियम शोनाइट देने से आपका नाइट्रोजन तुरंत कंट्रोल में आ जाता है, कुछ ही घंटों के अंदर, पाँच छह घंटों के अंदर ही आपका नाइट्रोजन कंट्रोल में आ जाता है। तो ऐसे सिचुएशन के अंदर पहला नाइट्रोजन कंट्रोल करना बहुत जरूरी होता है। दूसरा क्या होता है, जब हम खाना ज्यादा खाते हैं तो खाना ज्यादा खाने के बाद कई बार होता है ना, हमारी मन पसंदीदा चीज होती है और वो हमने ज्यादा खा ली तो हमारा उठना भी मुश्किल हो जाता है। तो ऐसे सिचुएशन में हम क्या करते हैं, एक हाजमोला को गोली लेते हैं और खाते हैं और भाई आराम से हजम सब चाहे जब, आपको पता ही होगा, हम कोई ऐड नहीं कर रहे बॉस, तो ये ऐड वगैरह कुछ नहीं है, तो बात को समझो, उदाहरण दे रहा था। तो ये नाइट्रोजन फसल ने अगर भाई देखो नेचर ने दिया है तो उसको खाना ही पड़ेगा, वो तो कुछ बोल नहीं सकता, तो वो नेचर के कारण होगा या फिर हमारे कारण हो गया, फसल के अंदर नाइट्रोजन एक्सेस हो गया तो उस नाइट्रोजन को भी हमें खाने की तरफ पचाना है, तो उस पचाने के लिए हम इस्तेमाल कर सकते हैं मॉलिब्डेनम। चाहे आप पोटेशियम मॉलिब्डेनम इस्तेमाल करें, चाहे आप अमोनियम मॉलिब्डेनम का इस्तेमाल करें, दोनों में से किसी भी एक मॉलिब्डेनम का इस्तेमाल करो। इतना सा मात्रा लगता है लेकिन बहुत सारे नाइट्रोजन को कंट्रोल करता है। हाजमोला की गोली भी इतनी इतनी होती है, उस तरीके से इसको हाजमोला के तौर पर आप याद रखेंगे तो आपको इमरजेंसी में इसकी याद भी आ सकती है। तो आप पोटेशियम शोनाइट और मॉलिब्डेनम का एप्लीकेशन करके नाइट्रोजन को कंट्रोल कर सकते हैं। ये हमारा पहला पॉइंट हो गया। सेकंड पॉइंट क्या है, ये जो जख्म होती है, जख्म भरने का काम क्या पोटेश करता है? बिल्कुल नहीं। क्या मॉलिब्डेनम करता है? बिल्कुल नहीं। ये इनडायरेक्टली काम करते हैं, ये नाइट्रोजन को कम करके काम करते हैं। तो असल में डायरेक्टली वहां पे जाकर कौन सा चीज काम करता है जख्म भरने का? तो जख्म भरने का कार्य करता है आपका साइटोकाइनिन। साइटोकाइनिन जो होता है, आप देखो साइटोकाइनिन, ऑक्सिन्स वगैरह जो होते हैं, ये हार्मोन्स काम करते हैं आपके इस जख्म को भरने का। तो कैलस फॉर्मेशन आपको पता ही होगा, जिन्होंने उसके लिए अगर आपको वीडियो चाहिए तो 2000 लाइक का टारगेट है कि इसके ऊपर जख्म भरने के, सॉरी लीटर हो गया है, तो लाइक का टारगेट है, 2000 लाइक का टारगेट है, तो इसे आप कंप्लीट करा देंगे तो मैं आपको फसल में जख्म कैसे भरता है, उसका क्या ट्रीटमेंट, इसी तरह के से गहराई में जाकर गोता लगा लगा कर समझाऊंगा कि भाई ये चीज होता है और इससे ये रिलेटेड है। अगर वो चाहते हो तो भाई ज्यादा से ज्यादा शेयर करके 2000 लाइक का टारगेट भी कंप्लीट करा दीजिएगा। तो पहले तो ये बात समझ लेते हैं। तो ये जो जख्म कंट्रोल करने के लिए आपको हार्मोन्स की जरूरत होती है और इस हार्मोन को तैयार करने के लिए आपको जड़ों का विकास करना बहुत जरूरी होता है। तो इसी के साथ साथ अगर आप फुल्विक एसिड वगैरह किंवा या फिर आप देखो ना प्लेनोफिक्स भी आपका बहुत ही अच्छी तरीके से कार्य करता है, तो प्लेनोफिक्स भी आप नीचे के सहारे दे सकते हो, प्लेनोफिक्स, ठीक है, नीचे के सहारे, ड्रेंचिंग के सहारे, उसका डोज वगैरह जानना है, वीडियो बन चुका है, आप जाके देख सकते हो। तो यहाँ पे ये हो गया, नाइट्रोजन कंट्रोल हो गया, जख्म भी भरने का हमने व्यवस्था कर लिया। फिर अचानक से ये सब चीज हो रहा है और मेरा वीडियो आपको अभी अभी मिला है प्रॉब्लम चालू होने के बाद, अभी प्रॉब्लम चालू हो गया और इमरजेंसी में इतना सब कुछ कर पाना बहुत मुश्किल होता है, खासकर सडन के लिए। तो अभी आपको तुरंत अगर कुछ चीजें करनी होगी तो आपको क्या करना है, रोको प्लस कुमान, कुमानिल पता ही होगा आपको, जायरम आता है, रोको के अंदर थायोफिनेट मिथिल आता है, किसी भी कंपनी का ले सकते हो। तो ये थायोफिनेट मिथाइल और कुमानेल ये दोनों को मिक्स करके आपको कम से कम एक दिन के गैप में दो स्प्रे निकालने हैं आपके पौधों के अंदर। एक स्प्रे में भी काम हो जाएगा अगर समस्या छोटी हो, और एक स्प्रे का रिजल्ट नहीं मिला तो एक दिन का गैप देखिए या फिर दो दिन का गैप देखिए, एक रिपीट स्प्रे लेना है। इससे क्या होगा, आपका जो भी एक सड़न है वो जगह पे रुक जाएगा। रोको 200 लीटर पानी के लिए 200 ग्राम और कुमानेल 200 लीटर पानी के लिए 500 ml ये इसका डोज रहेगा। तो इस तरीके से आप इस सड़न को रोक सकते हो, चाहे वो सड़न आपके अभी हाँ यहाँ पे एक बात बनता है, ये जो मैंने बोला ये स्प्रेइंग एप्लीकेशन बोला, अभी सड़न अगर पौधे के ऊपर वाले मतलब जमीन के ऊपर वाले हिस्सों के अंदर हो रहा है तो वहां पे स्प्रेइंग से काम चलेगा, और पौधे के जड़ों में सड़न लगा है तो भाई स्प्रेइंग से काम नहीं चलेगा, क्योंकि आपका रोको के अंदर फ्लोएम एक्शन नहीं, मतलब ये ऊपर से नीचे की तरफ नहीं जा सकता। तो यहाँ पे क्या करना है भाई, अगर आपका पैर दुख रहा है और आप सर की सर के अंदर दवाई ले रहे हो, इंजेक्शन ले रहे हो, तो बात नहीं चलेगा। तो जहाँ पे दुख रहा है वहाँ पे ही आपको ट्रीटमेंट कराना पड़ेगा, सर की दवाई लेके नहीं चलेगा। तो यहाँ पे भी वैसा ही चीज है कि आपको अगर रोको देना है तो स्प्रेइंग से काम नहीं चलेगा, अगर जड़ों में सड़न लगा है तो वहां पे आपको इस्तेमाल करना पड़ेगा ड्रेंचिंग। तो ड्रेंचिंग के लिए रोको का डोज रहेगा एक एकड़ के लिए एक किलो का डोज रहेगा। तो यहाँ पे आप ड्रेंचिंग भी करके आपकी इस सड़न को बहुत ही अच्छी तरीके से रोक सकते हो। तो वीडियो की जानकारी यार दिल से अच्छा लगा हो तो यार लाइक कीजिएगा, इतना बढ़िया वाला नॉलेज कोई नहीं देता। अभी तक आपने मार्केट में ऐसी चीज़ें सुने भी नहीं होंगी जो हमने आपको बताई है, इतना एक्सप्लेन करके, इतना खुल के, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। ये इसको बताने के लोग पैसे लेते हैं, पता है आपको, और इसको जानने के लिए बड़े-बड़े साइंटिस्ट के पास जाना पड़ता है, वो भी नहीं बताते आपको इतना खुला करके, जो हमने बताने का जिगरा दिखाया है। तो इतना जिगरा दिखाया है तो आप भी अपना शेयर का बटन दबा दबा कर जिगरा दिखाओगे तो AnnaNirmata फैमिली को बहुत ज़्यादा सपोर्ट मिल जाएगा। और 2000 का लाइक क्या छोटा लगता है मेरे को, दो, दो लाख सब्सक्राइबर के पीछे 2000 लाइक का टारगेट बहुत छोटा है। मुझे तो अपेक्षा है कि यार 10,000 लाइक होने चाहिए, लेकिन हमने छोटा टारगेट रखा है। तो चलो देखते हैं आज आपका प्यार कितना है मेरे ऊपर। और वीडियो अच्छा लगा हो तो यार कमेंट में बताना कि ये जानकारी आपको कैसी लगी। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय जवान जय किसान।